कैथल में सफाई घोटाला एक बहुत बड़ा स्केम सुनने में आया जिसमें करोडों रुपए के परजी बिल बना बना के सफाई के नाम के करोडों रुपए भारतिय जंता पार्टी के नेताओं ने अफसरों ने मिलके ड़कार लिये वो हैरानी की बात नहीं है ये तो भारत पार्टी के से CBI का इस्तिमाल करके उस शिक्षा गोटाले में बीजेपी के नेताओं को बचाया गया उसी तरह से पुलिस का इस्तिमाल करके उसी तरह से एजेंसी का इस्तिमाल करके यहां इस सफाई गोटाले में भी भारतिय जंता पार्टी के नेताओं को बचाने का काम क किया जा रहा है उनको सरक्षण दिया जा रहा है सबसे हरानी की बात यह है कि विजिलेंस जिसको ढूड़ती फिर रही है जिसको विजिलेंस एक महीने से यह कह रही है कि यह पकड़ में नहीं आ हम खुब छापे मारी कर रहे हैं हम आज उनकी एक तस्वीर ले करके आएं पंचकुला के अंदर जब अमिज्शा जी आए तो उनके बीजेपी के पदा दिकारियों के सम्मेलन में ये व्यक्ति बैठ करके प्रवीन सरदाना इनका नाम बताया गया गोटाले में नाम है विजिलेंस इनकी खोजबीन कर रही है ढूंद रही है कह रहे हैं कि छापे मारी भी करिये वहीं इनको पगड़ने के लिए लेकिन ये तो अमिज्शा जी के सरक्षन में उनके कारेकरम में भारतिय जनता पार्टी के तमाम दिगज नेताओं की मौझूदगी में ये तो आराम से सेल्फी ले रहे है इसका स्पष्ट मतलब ये है कि भारतिय जनता पार्टी इन तमाम नेताओं को जिनोंने गोटाला किया है जिनोंने सफाई गोटाला किया करोडों रुपे उसमें कमाए, करोडों रुपे का ब्रश्टाचार किया, उनको मारतिय जंता पार्टी के टॉप लीडर्शिप का सरक्षन ट्राप ने, उनको ऐसे कारेकरमों के अंदर आने की अनुमती है, जहां केंद्रिये ग्रेह मंत्री आ रहे हैं, जहां सुरक्षा टॉ जिसके उपर सारी एजेंसियां वाजपा की सरकार ने लगा दी हो, उसके बावजूद भी एक चवन्नी आज तक बरामद नहीं कर पाये हो, जिनके उपर रत्ति भरवी ब्रश्टाचार आज तक साबित नहीं हो पाया हो, आम आदवी पार्टी जैसे इस तरह के विकल्प को हरियाना के लोग इस भरश्टाचार को खतम करने के लिए तलाश रहे हैं और हमने भी आने वाले विधान सभा चुनाव के लिए हरियाना के लोगों की इस मन्शा को पूरा करने के लिए हमने भी अपना अभियान शुरू कर दिया है